कोविड के केस अब लगातार घटते जा रहे हैं। दूसरी लहर की तरह तीसरी लहर को लेकर लगाए गए पूर्वानुमान गलत साबित हुआ है। कोरोना संक्रमण के इस बार पीक पर केस दूसरी लहर की तुलना में कम आए हैं।
कोरोना की दूसरी लहर में किसी को अनुमान नहीं था कि ये इतनी अधिक घातक होगी। तीसरी लहर में केस दूसरी लहर से 2 से 3 गुना ज्यादा होने का अनुमान लगाया गया था, क्योंकि दूसरी लहर में सबसे ज्यादा 13,601 केस आए थे। तीसरी लहर में 11,275 केस ही पीक तक आए, जबकि टेस्टिंग भी दूसरी लहर से ज्यादा हो रही है। पीक फरवरी में आने का अनुमान था, जबकि वो जनवरी के तीसरे सप्ताह में आकर ही निकल गया। केस कम होने से अब सरकार ने भी प्रतिबंध हटाने शुरू कर दिए हैं।
ये तो हमारे लिए प्रसन्नता और संतोष की बात है कि भगवान की कृपा से कोरोना का संक्रमण में इस बार लोगों की तबीयत ज़्यादा खराब नहीं हुई और उसका बहुत बड़ा कारण जो है या सबसे प्रमुख कारण है वो वैक्सीन।
कोरोना संक्रमण आने के बाद से कई प्रकार से लोग स्टडी करने लगे हैं। अभी तक जितने अनुमान लगाए जाते रहे हैं उसमें ज्यादातर गलत साबित हुए हैं। ऐसे में कोविड को लेकर लगाए जाने वाले कयासों से लोगों का भरोसा भी उठता जा रहा है।
कोरोना संक्रमण आने के बाद से तरह तरह के अनुमान लगाए जाते हैं, तरह तरह की स्टडी की जाती हैं, लेकिन ये अनुमान, ये स्टडी सटीक नहीं बैठ रहे हैं। तीसरी लहर में कहा गया कि दूसरी लहर की तुलना में 2 से 3 गुना केस आएंगे, वहीं ये अधिक संक्रामक होगा, लेकिन जो केस आए वो दूसरी लहर से भी कम आए। संक्रामक तो था ही नहीं, लोग होम आइसोलेशन में ही ठीक हो गए। ऐसे में ये माना जाए कि स्टडी और ये अनुमान लोगों को डरा तो रहे ही हैं, साथ ही कहीं ना कहीं एक भ्रम का माहौल भी पैदा कर रहे हैं। वीडियो हिसाबे के साथ नितेंद्र शर्मा, न्यूज़ स्टेट भोपाल।